नेक्स हम बात करें अभी हाली में USA के बीच में और UK के बीच में USA और UK के बीच से एक अभी संधी हुई है USA और UK के बीच में संधी हुई है जिसको उन्होंने नाम दिया है New Atlantic Charter New Atlantic Charter तीक है याद रखेगा अभी हाली में इस पर अस्ताक्सर अभी हुए है अभी हाली में अस्ताक्सर हुए है इन दोनों के बीच में और ये सही 80 वर्स बाद हुआ है 80 वर्स बाद ये क्या हुआ है ये समझोता हुआ है मतलब क्या हुआ 80 वर्स बाद इसका मतलब पहले भी हो चुका है तो हम उसको बोलेंगे Atlantic Charter पर पहले भी अस्ताक्सर हो चुके हैं Atlantic Charter पर अस्ताक्सर पहले भी हो चुके हैं और अब जो हुए है 80 साल बाद उसका नाम New Atlantic Charter रखा गया है और ये कब की बात है? ये हुए थे Newfoundland में Newfoundland में ये हुए थे और ये Newfoundland जो है Canada में जगह है और ये कब की बात है ये बात है 1941 की 1941 की बात है जब किसके बीच में जब 1949 से लेकर के आपको पता होगा 1945 के बीच में हम किस दोर से गुजर रहे थे हम दूसरे विशुव्यूद से गुजर रहे थे दूसरा विशुव्यूद हमारे यहां पर चल रहा था पूरे विशु में और जो ये मिटिंग हुई थी इसके बारे में किसी को भी एक कानों कान खबर नहीं थी कि कि इसकी बीच में USA के परधानमंत्री और जो है USA के रास्पती और UK के परधानमंत्री की 20 में मतलब हम जब बात करेंगे किसकी उस टाइम पर जब हम बात करें USA के जो रास्पती थे वो आपने नाम सुना होगा रुजवेल्ट का नाम सुना होगा रुजवेल्ट एक है और यह आपने UK का नाम सुना होगा UK के परधानमंत्री का विश्टन चर्चिल तो यह उस समय तो 1941 में एक साइड तो युद चल रहा था कौन सा दूसरा विश मिटिंग का में अस्ताक से वे किस पर अट्लांटिक चार्टर पर वहां पर वे न्यूफाउंड लैन कनाडा में यह किसके लिए वे थे यह आपको पता होगा दो धड़ों में तो पुरा विश्व बटा हुआ था एक को बोलते थे हम धुरी रास्ट्र और एक को बोलते थे और एक को यह बोलते थे और डुरी रास्ट्र जो है वो खु़ ज्यादा ही पारफृ अलगर रके थे इसमें आप जर्मने इट्लर की बात कट दें या फिर जिए सब्स e 8 जिसमें USA है या फिर जिसमें ब्रेटेन की बात करते हैं या फिर जिसमें रसिया की बात करते हैं यह तो इस जैसे देश जो हैं वो कहां सामिल थे इस जैसे देशों की बात करते हैं या फिर फ्रांस की बात करेंगे यह सारे देश मतलब जो टुकड़ों में बटा हुआ था प वो मेरे अंडर में है मतलब जहां जो जहां से सुरुज निकलता है वो और जहां पर सुरी अस्त होता है वो सब मतलब पूरा विश्व पर मेरा राज है मैं एक विश्व में सबसे बड़ा मतलब एक तरीके से मतलब सबसे आदा देशों पर मैं राज करता हूं और मेरा सुरु 9 में दूसरे विस्यूद शुरूर हो चुका है लेकिन इस दूसरे विश्युत में USA रहे वह सामिल नहीं था याद रखे इस बात को USA कम सामिल हुआ है 1941 में सामिल बात नी जो dalis से पहले यह किसको साथ दे नहीं रहा था ये USA जी यूएस से करा रहा था किन को करा रहा था बिर्टेन को रस्या को फ्रांस को अरे कभी आज रस्या बिलकुल विरूध है रो देखो कभी इनको पैसा दिया करता था लेकिन अरे वो जो जर्मनी और ये जापान जो है इतने ज्यादा कुछ से खतरनाख हो रखे थे कि उन्हो से लुट जाएगी तो इसलिए आप थोड़ा सा अमारी एल्प किजेगा तो इसे एल्प की बात करते हैं तो ये USA ने क्या किया अरे बिल्कुल ऐसा नहीं माना बहुत सारी चीजें इसमें सामिल की गई इसमें लगबग आठ बिंदों पर साइन हुए और उस आठ बिंदों मे एक आदा बिंदों में आपको बढ़ा देता हूँ सबसे पहले अमेरिका ने यह कहा किया अप आपप के मतलब करना हो सभी अब को आजाद करना होगा आप उनको क्या करिएगा बिलकुल इंकर अब भारत का नाम भी आता है उनी में ही भारत का नाम सामिल है कि भारत भी 1947 में जो आजाद हुआ था और मैं आपको बताओं इसी ये बात होने के बाद मतलब आठ साल में क्या हुआ आठ साल में लगबग बिटेन के अंडर में जितने भी देश थे उन सभी को लगबग आजाद कर दिया गया भाई कि आप कभी आप ये माने कि कोई भूत आ गया है भाई थोड़ा सा मैनेज कर लेजेगा तब तक जन्रेंट चलता है तो क्या है आठ साल में बेटेन ने क्या कर दिया बेटेन ने सभी को आजाद कर दिया और ये जो इस जो मेटी ओ रहे थे ना इन दोनों के भीश में जो य अब फिर इसका मतलब क्या हो गया अब जितना भी अब पूरे विशु का अब यहां से ही डिशाइड हो गया था कि पूरे विशु का निर्थित्व आप कोन करने वाला है यहां से मतलब अमेरिका एक यूएस से एक पावर के रूप में उभरा और वो आज तक पूरे विश के समय में कि अब कोई भी देश अब एक पढ़ान रखेगा आज जो हमें जो आजादी मिली हुई है आज जो हमें आजादी मिली हुई है मेरे साब से यह उस चार्टर वो चार्टर एक्ट नहीं होता वो अट्लांटिक चार्टर नहीं परसाइन नहीं होते तो आज मेरे कहा गया इनके दवारा उसी प्रकार मतलब साथ से आठ वर्चों में सभी को आजाद कर दिया गया उसके बाद इन्होंने एक और कर रखा था किसकी बात कर रहा हूं मैं बिर्टेन की बिर्टेन को ये कहा गया कि वही जो आपका समुंदरी व्यापार है आपका जो समुंदरी द्यापार को क्या कर दो आपका जो एकादिकार बना हुआ है उसको मुख कर दो मतलब पहले इनकी जो थे ते तो समुंदरी समंदरी व्यापार को तो है समुद्र से समुद्र से आप कोई भी व्यापार कर सकेगा जिसका पहले आपका अधिकार होता था और उसी सीरीज में इन्होंने ये कहा एक और बात अभी आपने नाम सुना होगा जो मैंने अभी बताऊंगा आपको नाटो एक संस्था बनाई इनके द्वारा नाटो एक संस्था बनाई वो नाटो जिसमें 30 सदस्य देश है जिसमें 30 सदस्य देश है वो नाटो इनके द्वारा बनाया गया वो नाटो जो स्थापना की जब हम बात करते हैं वो किसके द्वारा की गई है वो उस नाटो की स्था इसको पैसा दे रहा था न अमेरिका वो सारे देश ही इसे नाटो के अंडर में जो आने लगे भाई इसको नोट करके रखेगा बिल्कुल जी और बहुत इंपोर्डेंट चीज है यह और आपके लिए बहुत ही इंपोर्डेंट मानी जाती है याद रखेगा तो नाटो को जो बनाने का जो श्रे दिया जाता है वो किसको दिया जाता है वो इसे अमेरिका को ही दिया जाता है नाटो ने क्या किया था बिल्कुल इसकी स्थापना किसके द्वारा की गई थी वो इसी अमेरिका के द्वारा ही की गई थी ठीक है यह बिल्कुल इंपोर्टेंट है इसको भ मतलब बिडेन साब के बीच में और जो है युके के बिटेन के परदानमद्री के बीच में यह अभी हुआ है कि फिर ऐसी कंडिशन तो फिर भी आई हुई है अरे ले को इस्राइल ने फिर हमास पर फिर हमला कर दिया आपको पता होगा इसने अभी हाली में फिर हमला कर दिया ह किस ने हमला कर दिया है यूएस से इसराइल ने किस पर हमला कर दिया इसराइल ने अभी हाले में फिर हमला कर दिया है किस पर हमला किया है वही हमास मतलब फिलिस्तीन पर फिर हमला कर दिया गया है ठीक है बिलकुछी चलो